नमस्कार दोस्तों, हमारे यूटीब चैनल घरेलू उपाये में आप सभी का हर्दिक स्वागत है आज का टॉपिक है दोबारा से बालो को उगाएं, बालो को ज़ड़ने से रोकें, सफेद बालो को काला करें प्याच करस तो दोस्तों, मैं आपको आज बताने वाला हूँ कि दोबारा से बालो को कैसे उगाया जा सकता है बालो को ज़ड़ने से कैसे रोकें, और काले बालो को सफेद कैसे करें अगर आप जानना चाहते हैं, तो हमारे वीडियो लास्ट तक देखते रहें लेकिन दोस्तों, इससे पहले मैं आप सभी को बता दू, अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल घरेल उपाय अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों इसे तुरण सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल पर हम आपके लिए ऐसे नुस्खे, ऐसे टिप्स, ऐसे उपाय या ऐसे जानकारिया लेकर आते रहते हैं जो आपके जीवन को सुख में बनाने में बहुत ही कारगर होती हैं तो दोस्तों मेरा यूट्यूब चैनल घरेलू उपाय तुरण सब्सक्राइब कर लें आते हैं अपने टॉपिक पे दुबारा से बालो को उकाय, बालो को जहने से रोके, सफेद बालो को काला करे, प्याच करा खुबशूरत बाल हर कोई चाहता है, लेकिन सस्थ दिन चर्या के चलते बालो का ख्याल लखना मुमकिन होता जा, नामुमकिन होता जा रहा है घर पर बालो को धोना ही कई महिलाओं को अखरता है, जिसके लिए वह महंगे पालन में जाकर हेयर स्पाक आदी लेती हैं लेकिन क्या आप जानते हैं, बालो की समस्थाओं के लिए आपके घर में एक रामबाड इलाज मौजूद है बालो का जढ़ना असमे सफेदी रूसी समस्थाओं तो आम हो गई है, बालो की इन उल्जनों के लिए प्याज एक वरदान है, जी हाँ प्याज आपके बालो को जढ़ने से रूसी सफेदी और गंजे होने सिर्की समस्थाओं को दूर करती है प्याज वैसे तो भारत की बहुत आम वर्तों में से होने वाला प्रदार्थ है, प्याज में सलफर, नामक, मिन्रल भरपूर मातरा में भरा होता है, जो बालो को विकास के लिए बहुत मातपूर होता है एक आम सा प्याज आपके बालो को बढ़ने की रफ्तार को दोगना तक बढ़ा सकता है, जानते हैं कैसे काम आता है प्याज आपके घरो, आपके बालो को घना और लंबा करने में इस प्रक्रिया में हम आपको बताएंगे कि कैसे एक लाल रंग का प्याज भूरे रंग के बालों का उगना और बालों का जहरना रोक सकता है हमारे बालों का विकास हमारे जीन्स पर निर्भर करता है लेकिन कई कारणों के वज़े से हमारे बालों का विकास रुख जाता है या कम हो जाता है यह विधी आपके लिए लाबधायक तो होगी ही बलकि आगे चल कर आपके बच्चों के भी लाबधायक होगी देखते हैं ये कैसे होता है इसकी विधी जो है बालो को जढ़ने से रोकने के लिए बालो पर प्याज के प्रयोग का सबसे बहतरीन तरीका प्याज का रस के रूप में प्रयोग करना है प्याज के रस के फायदे 2-3-5 प्याज छिल ले और उन्हें अच्छे से पीस ले इस पेस्ट के अपने हाथों से निचोड कर इसका रस निकाल ले अब इस रस को अपने सिर पर तथा बालो पर लगाए अब रस को सिर पर आदे घंटे तक रहने दे एवंग हलके शैंपू का प्रयोग करके इसे धोले हफते में तीन बार इस पद्धिती का इस्तमाल करें और मन चाहे परड़ाम की प्राप्ती होगी परन तो अच्छे परड़ाम पाने की आशान ना करें क्योंकि प्राकृतिक उप्चार उकी में काफी समय लगता है दो बारा से बालो को उगाएं प्याज का रस शहद का उप्चार एक कटोरी में दो चमच सहद ले और इसमें एक चौथाई कप प्याज का रस ले इस दोनों को अच्छे से मिलाएं और सिर पर मसाज करते हुए धीरे धीरे लगाएं बहतरीन परड़ामों के लिए इस प्याज का प्रयूग हफते में तीन बार करें प्याज, औलिव उइल, नारियल, तेल पैक इस पैक को बनाने के लिए कुछ प्याज लेकर पीस लीजिए और उसका रस निकाल लीजिए इसमें चम्मच, आलेव उयल और नारियल का तेल मिलाएं इस मिस्रण को बालों में लगाएं जडों से इस तेल को लगाएं इसे दो घंटे तक लगा रहने दे बाद में सैंपू से धोले इस पैक को आप रोज लगा सकते हैं प्याज, बीर और नारियल तेल बीर नारियल तेल के साथ प्याज के गूदे को मिलाएं और बालों में लगा लीगी है इस मिस्रण को तीन घंटे तक बालों में रखना है इसके बाद सैंपू कर लेना है इसे से बालों में शाइन आएगी और वह घंए दिखेंगे तो दोस्तो आशा करता हूँ आपको मेरे द्यारा दी गई जानकारी अच्छी लगी होगी अगर यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूले अगर आपके मन में कोई भी सुझाओ या सवाल हो तो हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना ना भूले और दोस्तो आपको मैं बता दूँ अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल घरेलू उपाय अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तो इसे तुरण सब्सक्राइब कर ले दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल दे घरेलू उपाय तुरण सब्सक्राइब कर ले नमस्कार